Hello guys, welcome to my channel Tarun sir. So guys, previous video में मैंने आप लोगों को सिखाया था कि किस तरह से हम एक file का नेम इनपुट लेंगे, देन उसे रीड करने के लिए हम लोग ओपन करेंगे एंड देन हम काउंट करेंगे कि उस file में कितने नंबर ऑफ कैरेक्टर्स हैं हमारे पास, राइट। सो गाइज, इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कि, अ, file को हमें ओपन करना है, देन हमें उसमें, अ, नंबर ऑफ लाइंस को काउंट करना है कि कितनी लाइंस हैं जो हम लोगों ने बेसिकली file के अंदर इनपुट दे रखी हैं। सो गाइज, सिंपल सा टास्क है। जैसे सपोज हमारे पास ये file है, like this is our data file जिसमें ये डेटा पड़ा है। प्रीवियस प्रोग्राम में भी हमने यही यूज़ करी थी। इस प्रोग्राम में बेसिकली हमारे पास दो लाइंस हैं, ठीक है, यानी हमें बैकस्लैश एन के ऑकरेंस काउंट करनी है और जितनी बार बैकस्लैश एन आया है उससे एक ज़्यादा हमारे पास लाइन है। जैसे यहाँ अगर आप देखोगे तो फर्स्ट बैकस्लैश एन इस जगह पर आया है, राइट। जैसे ये तरुण सपोज हम टाइप कर रहे होते और हमने एंटर मार दिया तो ये एक बैकस्लैश एन आया है यहाँ पे, ठीक है। सो जितने बैकस्लैश एन आए हैं उससे एक ज़्यादा हमारे पास लाइन है बेसिकली। सो आते, आते हैं हम प्रोग्राम बनाते हैं। सो डेवलपर C प्लस प्लस शुरू किया मैंने, कंट्रोल एन से न्यू file बनाई, then hash include S T D I O dot H int main. Now file pointer लिया हम लोगों ने एंड एक कैरेक्टर टाइप का file नेम नाम का हमने एरे ले लिया जिसमें हम file का नेम इनपुट कराएंगे। कैरेक्टर रीड करने के लिए एक कैर सी एच वेरिएबल ले लिया एंड एक इंटीजर लाइंस वेरिएबल बना दिया जिसको इनिशियलाइज कर दिया है हमने 1 से, क्योंकि एक लाइन एटलीस्ट हमारे पास होगी, राइट। नाउ अब हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले हम यूज़र को मैसेज देते हैं। यूज़र को हमने मैसेज दिया एंटर file नेम, ठीक है गाइज। नाउ गेटस फंक्शन हमने लगाया और यहाँ पे हमने file नेम वेरिएबल में या एरे में हमने स्ट्रिंग जो है वो इनपुट करवा दी। नाउ इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद सबसे पहले हम चेक करेंगे कि एफ पी अगर नॉट इक्वल टू नल है, दैट मीन्स file ओपनिंग हमारी सक्सेसफुली हुई है। अगर file ओपनिंग नहीं हुई है तो एल्स पार्ट में सिंपली हमने मैसेज डाल दिया printf file opening failed, file opening failed, okay, ठीक है गाइस। अच्छा, अगर file हमारी सक्सेसफुली ओपन हो गई है तब हमने यहाँ पे एक वाइल लूप सेटअप किया एंड यहाँ हमने यूज़ किया C H equal to F get C F P and ये कब तक काम करना चाहिए लूप? जब तक हम एंड ऑफ file पे नहीं पहुंच जाते। जैसे ही हम एंड ऑफ file पे पहुंचते हैं ये लूप हमारा बंद हो जाएगा। नाउ जो सी एच हमने रीड किया है उसको हमने चेक किया कि वो बैकस्लैश एन के बराबर है क्या। अगर ये बराबर है तब हमने क्या करा, लाइंस वेरिएबल को प्लस प्लस कर दिया। लूप खत्म होने के बाद हमने प्रिंट करवा दिया file have percent d lines and comma करके लाइंस वेरिएबल। फाइनली हमने file को कर दिया क्लोज। अब देखिए एक जो मैं मिस्टेक यहाँ पे कर रहा था that is कि यहाँ पे मैंने file को ओपन तो किया ही नहीं है, केवल यूजर से file का नेम इनपुट लिया है। तो ओपन करने के लिए हमने लिखा F P equal to F open file name and कौन से मोड में ओपन कर दिया हमने इसको, आर मोड में, यानी रीडिंग के लिए। Fine guys, so this is our code. Now इसको मैं सेव कर देता हूँ, count lines in file and ठीक है, फाइन गाइस, ये सेव हो गई file हमारी। सो, ये सिंपल सा टास्क है, एग्जीक्यूट कर लेते हैं इसको। लाइक हमने दिया data dot T X T, so हमें बता रहा है file have to lines. एक बार हम data dot T X T जो है उसके डेटा को चेंज करते हैं। So this is our data dot T X T and यहाँ मैंने डाल दिया I live in India, fine, और इसको हम सेव कर देते हैं। फाइन गाइस, नाउ हम फिर से इसे कंपाइल करते हैं, then हम इसे रन कर देते हैं एंड हमने यहाँ पे इनपुट दिया data dot T X T, file have three lines. Okay, now one more thing, मैं सपोज यहाँ से ये हटा देता हूँ इतना पार्ट, इसको हमने सेव किया। डेवलपर C प्लस प्लस में आते हैं हम लोग, इसको कंपाइल एंड रन कर देते हैं। इस बार मैंने दिया data dot T X T, file have one lines and एक बार और हमने रन किया, कुछ गलत नेम दिया, जैसे हमने दे दिया day D T A dot T X T, इस नाम की कोई file नहीं है हमारे पास, तो file ओपनिंग फेल हो गई है। सो गाइज, प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था कि ये जो लूप है क्या कर रहा है, एक एक कैरेक्टर file से रीड करता जा रहा है। कब तक रीड करेगा? जब तक end of file character read नहीं हो जाता। एंड ऑफ file कहाँ से आ रहा है? हर file के अंत में हमारे पास ई ओ एफ होता है, जैसे स्ट्रिंग्स के अंत में हमारे पास क्या होता है, नल होता है।
एंड इसमें इफ़ लगा करके हमने चेक कर लिया जो कैरेक्टर रीड हुआ है, अगर वो बैकस्लैश एन के बराबर है तो लाइन्स वेरिएबल को हम वन बाय वन इंक्रीज करते जा रहे हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये प्रोग्राम आपको समझ आया होगा। कोई भी डाउट रह जाता है तो उस वीडियो पर कमेंट कीजिए, मैं आपके डाउट को दूर करने की कोशिश करूँगा। गाइज अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है, आप लोग प्रोग्रामिंग सीख पा रहे हैं, तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने फ्रेंड्स के साथ, जूनियर्स के साथ मेरे चैनल को, मेरे वीडियोज़ को शेयर करें ताकि वो लोग भी प्रोग्रामिंग अच्छे से सीख सकें। Thanks for watching this video guys, thanks a lot.